नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल sangeeta's Corner में।
आज मैं लेके आई हूँ balushahi की रेसिपी फ्रेंड, जो कि सबसे कम समय में बनने वाली बहुत ही टेस्टी मिठाई होती है। और ये आज हम मैदा से नहीं बनाएंगे बल्कि गेहूं के आटे से बनाएंगे, इसलिए काफ़ी हेल्दी भी है। फिर भी ये बहुत ही खस्ता और जूसी बन के रेडी होगा फ्रेंड्स। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं आज की ये टेस्टी मिठाई की रेसिपी। balushahi बनाने के लिए सबसे पहले हम डो लगा के तैयार करेंगे फ्रेंड्स। और डो लगाने के लिए मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ गेहूँ का आटा। तो मैंने यहाँ पे दो कप गेहूँ का आटा ले लिया और उसे हमने एक बार छान लिया है ताकि बिल्कुल फाइन आटा हमें चाहिए, ताकि balushahi का जो टेक्सचर है वो अच्छा आ सके और टेस्टी balushahi बन सके। तो यहाँ मैंने इस बोल में दो कप ले लिया है गेहूं का आटा। उसमें लेंगे दो पिंच नमक ताकि बैलेंस हो सके इसका टेस्ट, और आधा छोटा चम्मच लेंगे बेकिंग पाउडर। ध्यान रखेंगे हमें बेकिंग सोडा नहीं बल्कि केक बेक करने के लिए हमने जो बेकिंग पाउडर का यूज करते हैं वो लेना है। और साथ ही ले लेंगे एक चौथाई कप घी। तो जितना हमने आटा लिया है उसका आधा का आधा हमें लेना है। तो दो कप आटे के लिए एक चौथाई कप घी लेंगे। और घी यहाँ पे देखिए नॉर्मल टेम्परेचर पे है, यानी रूम टेम्परेचर पे, इस ज़्यादा जमा हुआ या फिर पिघला के हम नहीं लेना है। उसके साथ ही ले लेंगे पानी। तो पानी भी एक चौथाई कप में ले रही हूँ, जितना घी लिया है उतना ही पानी ले लेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमें इसका डो लगाना है, लेकिन आटे के जैसा गूंदना नहीं है, जस्ट इसको मिक्स करके एक जगह इकट्ठा करना है, यानी कि आटे को बाइंड करना है। तो यहाँ पे हम लोग ज़्यादा मसलेंगे नहीं, इसको ज़्यादा मिक्स नहीं करेंगे, जस्ट एक जगह इकट्ठा करेंगे। तो इस हाथों से कर लेते हैं, हाथ लगा के सारे आटा को एक जगह इकट्ठा कर लेंगे। बेसिकली क्या है कि जब हम लोग balushahi बनाते हैं तो उसमें अच्छे लेयर्स हमें लाना होता है, उसमें अच्छे क्रैक्स आएंगे तभी वो ऊपर से खस्ता होता है और अंदर से वो जूसी बनता है, यानी जूस वो एब्जॉर्ब कर पाता है। तो उसके लिए जो है कि यहाँ से हमें लेयर्स की ज़रूरत होती है। यदि मसल के इसको स्मूथ कर देंगे तो वो लेयर्स ख़राब हो जाएंगे, इसलिए इसको बस इस तरह से इकट्ठा करके हम रख देंगे। चूँकि इसमें हमने बेकिंग पाउडर का यूज किया इसलिए आटा काफ़ी फ्लफी हो जाता है। तो यहाँ पे इस डो को हमने लगा के तैयार कर लिया है और एक बड़ा चम्मच पानी हमने और यूज किया था इस डो को लगाने के लिए। बस इसको मिक्स किया है हमने और ढक के दस से पंद्रह मिनट छोड़ देंगे ये सेट होने के लिए। जब तक ये सेट हो रहा है हम चाशनी बना के तैयार करते हैं balushahi के लिए। चाशनी बनाने के लिए एक बर्तन में डेढ़ कप चीनी लिया है, सेम वही कप का यूज कर रही हूँ। और उसमें डालेंगे हम तीन चौथाई कप पानी, यानी जितना चीनी लिया है उसका आधी क्वांटिटी में पानी, दो हरी इलायची और थोड़ा सा केसर के धागे डाल देंगे अच्छे से टेस्ट और अच्छे से कलर के लिए। इनको मेल्ट होने देते हैं, यानी कि चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। और ये देखिए मेल्ट होने के बाद इसमें बॉइलिंग चालू हो गया है। तो बॉइलिंग स्टार्ट होने के बाद सिर्फ तीन से चार मिनट इसे हम पकाएंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। बहुत ज़्यादा गाढ़ा हमें करने की ज़रूरत नहीं है चाशनी को। और लास्ट में डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नींबू का रस, ताकि जो सिरप है वो क्रिस्टलाइज ना हो, यानी कि वो ठंडा होने के बाद जमे नहीं balushahi के ऊपर। और बस जस्ट इस तरह से चिपचिपा सा हमारा टेक्सचर हो जाएगा सिरप का, उस स्टेज पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। जैसे हम लोग गुलाब जामुन के लिए सिरप बनाते हैं बस वैसे ही चाहिए, एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनाएंगे। तो सिरप भी हमारा रेडी है और डो भी यहाँ पे अच्छे से रेस्ट कर लिया है। तो ये डो बिल्कुल परफेक्ट है फ्रेंड्स। इसे हम काउंटर टॉप में कर लेते हैं ताकि इसके बॉल्स हम बना सकें। बॉल्स बनाने से पहले इसके अच्छे से और लेयर हम बनाएंगे। लेयर ऑलरेडी बने हुए हैं, लेकिन एक खस्ता balushahi बनाने के लिए और जूसी balushahi बनाने के लिए ये प्रोसेस करना बहुत ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो आटे को एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं ताकि वो जो आ, उसमें से टूट टूट के अलग हो रहा है वो टूटे नहीं। उसके बाद इस तरह से हम लोग फ्लैट करेंगे और कट करके उसके ऊपर से फिर से उसको प्रेस करके इस तरह से लेयर्स बनाते जाएंगे। तो इस प्रोसेस को आप तीन से चार बार रिपीट कर लें ताकि उसमें जितना ज़्यादा आपको लेयर्स चाहिए उतना ज़्यादा इसे आप रिपीट कर सकते हैं। तो इस तरह से फ्लैट करते जाना है, उसके ऊपर कट लगाना है, फिर से ऊपर से रख के फिर से इस तरह से फ्लैट कर लेना है। इस तरह करने से उसमें बहुत ही अच्छे लेयर्स बनने चालू हो जाते हैं और जब उसे हम फ्राई करते हैं तो वो लेयर्स खुलते हैं, जिसके कारण उसके अंदर जूस एब्जॉर्ब होता है। तो बस ये छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो balushahi जो है बिल्कुल मार्केट से भी अच्छे बन के तैयार होंगे। बहुत ही कम चीज़ों से कम मेहनत में बनने वाली मिठाई है फ्रेंड्स। होली नज़दीक आने वाली है और इस मिठाई की सबसे खास बात है कि इसे आप चार दिन पहले, आठ दिन पहले भी बना के रख सकते हैं। जैसे ये पुराना होता है वैसे और टेस्टी होता है। और यहाँ देखिए हमने बराबर टुकड़ों में इसको काट लिया और इसके लेयर्स को आपको दिखाया है मैंने। अब इसको क्या करेंगे, रोल करेंगे। यहाँ पे रोल करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि आप इसी तरह से balushahi के शेप में फ्राई करेंगे तो उसके लेयर्स जो हैं वो खुलने लगेंगे तेल में जाके। रोल्स करेंगे ताकि वो सारी लेयर्स है वो एक जगह इकट्ठा हो जाए। फिर बराबर टुकड़ों में काट लेंगे और हाथ के हथेलियों की मदद से इस तरह बॉल का शेप बना के हल्का सा प्रेस करेंगे और बीच में एक होल बना लेंगे। मतलब balushahi का हमें इसमें शेप दे देना है बेसिकली। तो ये बहुत छोटा सा बॉल लिया था इसलिए छोटा सा balushahi बनाया है। आप अपने मनपसंद साइज का बना सकते हैं। तो सारे balushahi मैंने बनाए हैं और एक लास्ट में और बना के देख रही हूँ। हाथों के बीच में बॉल बनाएंगे, हल्का सा प्रेस करेंगे, ज़्यादा पतला हमें नहीं करना है। और बीच में इस तरह उंगली की मदद से होल बना लेंगे। दो से तीन बार दोनों तरफ से पलट पलट के उसमें होल बना लेंगे। होल बनाने से क्या होता है कि वो अंदर से भी अच्छे से पक जाती है और जूस भी बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेती है। तो अब चलिए इसे फटाफट हम फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए हमें बिल्कुल कम गर्म तेल चाहिए, यानी कि बहुत तेज़ गर्म तेल रहेगा तो ये फटाफट कलर चेंज हो जाएगा और अंदर से कच्ची रह जाएगी। तो हमें जस्ट ऐसा तेल चाहिए कि बबल्स ऊपर आ सके, इससे ज़्यादा गर्म तेल नहीं चाहिए। उसके बाद तेल में जितना आ सके उतना balushahi ऐड करेंगे और इसको हाथ अभी बिल्कुल नहीं लगाएंगे तीन से चार मिनट के लिए। जब balushahi अच्छे से सिक जाएगा, यानी कि हल्का से इसका कलर चेंज होने लगेगा, उस समय इसको हम लोग पलटेंगे, क्योंकि ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है। इसमें हमने बेकिंग पाउडर यूज किया है, मोइन बहुत सारा लिया है, तो वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं तेल में डालने के बाद। इसलिए जब इस तरह से इसका हल्का सा कलर आ जाए उसके बाद ही फ्लिप करेंगे, नहीं तो balushahi टूटने लगेंगे। तो फ्राई करते समय बस हमें इसी बातों का ध्यान रखना है कि डालने के बाद तीन से चार मिनट बिल्कुल भी इसको हाथ ना लगाएं। उसके बाद हल्के हाथों से इसको फ्लिप करेंगे और दोनों तरफ उलट पुलट करके गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये बहुत ही टेस्टी मिठाई होती है फ्रेंड्स, और आप इसे 10 से 15 दिन भी रख के खाएंगे फिर भी इस मिठाई का ना टेस्ट चेंज होता है और ना ही ख़राब होता है। तो इस होली में, इस त्यौहार में इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और सबसे अच्छी बात है कि ये मैदे से नहीं बल्कि आटे से बनी हुई है, इसलिए काफ़ी हेल्दी भी है, हम बच्चों को भी आराम से दे सकते हैं। तो ये देखिए धीरे धीरे 7 से 8 मिनट लगभग फ्राई करने के बाद इस तरह से काफ़ी क्रिस्पी इसके लेयर्स आप देख सकते हैं, कितने अच्छे से लेयर्स आए हैं। ये हमारा balushahi फ्राई होकर रेडी हो गया फ्रेंड्स। इसको गर्मा गर्म तेल से निकालने के बाद गर्मा गर्म सिरप में डालेंगे। सिरप यदि ठंडा हो जाए तो उसको थोड़ा सा गर्म कर ले और उसके बाद सारे balushahi को हम लोग इसमें डिप करेंगे। और असल मतलब अच्छे balushahi का एक ही पहचान है जो कि यहाँ पे हो रहा है, आप देख सकते हैं। जैसे ही हमने सिरप में डाला, ये देखिए balushahi जो है कितना अच्छे से सिरप को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर रहा है। तो यही पहचान है कि हमारा जो balushahi है वो काफ़ी खस्ता बना है और काफ़ी लेयर्स वाला बना है, तभी वो सिरप जो है अपने अंदर एब्जॉर्ब कर पा रहा है। तो यहाँ पे इसको हम लोग छोड़ देंगे 2 से 3 मिनट के लिए, तब तक दूसरा बैच तल लेते हैं। लेकिन चूँकि तेल ज़्यादा गर्म हो गया था इसलिए गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है। बहुत ज़्यादा गर्म तेल में हम लोग नहीं डालेंगे balushahi को, और उसको भी सेम उसी प्रोसेस से फ्राई करके तैयार कर लेते हैं। और यहाँ पे देखिए लगभग 3 से 4 मिनट मैंने छोड़ दिया था सिरप में। उसके बाद निकाल के इस तरह से स्ट्रेनर में रख लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा जूस है वो निकल जाए। और सारे के सारे balushahi सेम उसी प्रोसेस से मैंने फ्राई करके जो सिरप में डिप करके और मैंने निकाल लिया है। इसको हम लोग छोड़ देते हैं 10 से 15 मिनट के लिए ताकि ठंडा हो जाए। उसके बाद मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए तो ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही जूसी balushahi हमारा बनके यहाँ पे रेडी है फ्रेंड। इस टेस्टी मिठाई को आप चाहे कितना भी बना के रख लें और जैसे जैसे ये पुराना होता जाता है वैसे वैसे ये और टेस्टी हो जा होते जाता है। इसका यही खासियत है। एक मैं आपको बिल्कुल पास से तोड़ के दिखा रही हूँ। ये देखिए ऊपर से कितना क्रिस्पी है और अंदर से कितना जूसी है। आप देख सकते हैं शुगर सिरप अभी भी हल्का सा गर्म है, इसलिए आप देख सकते हैं कि अंदर तक ये अच्छे से एब्जॉर्ब किया हुआ है। तो आज की बहुत ही ईजी मिठाई आपको कैसी लगी फ्रेंड्स, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो जाते जाते लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में खूब ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं इसी तरह की नई और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, thank you for watching my all videos, thanks a lot.